Welcome friends, इस वीडियो में सितंबर 2021 का सभी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर को डिस्कस करेंगे जो आपके आगे आने वाले सभी एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट होंगे। जो पूरा सितंबर है हम लोग एक ही वीडियो में डिस्कस कर लेंगे, तो आप सभी लोग वीडियो को पूरा देखिएगा। और कब तक अपडेट है तो 1 अक्टूबर तक इसमें करंट अफेयर सारे अपडेट हैं। और कितने क्वेश्चन हैं, 100 क्वेश्चन है। आप लोग पूरा वीडियो देखिएगा, उसके बाद आप लोग कमेंट करके बताइएगा कि आपको वीडियो कैसा लगा, ठीक है। तो आइए देखते हैं पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन है कि हाल ही में टी ट्वेंटी में दस हज़ार रन बनाने वाले पहले भारतीय खिलाड़ी कौन बन गए हैं? तो कौन बन गए हैं? विराट कोहली, ठीक है। जिनको देखिए, जो अगर डेली करंट अफेयर आप लोग देख रहे थे तो आप लोग किस पर्पज़ से इसे देखना है, कितने क्वेश्चन आप लोग सही कर पाते हैं उस पर्पज़ से आपको देखना है, ठीक है। और जो पहली बार देख रहे हैं तो आप पूरे करंट अफेयर को देख लीजिए और समझ लीजिए और कोशिश कीजिएगा कि इसे बार बार रिवीजन कर लें, ठीक है, क्योंकि सारे जो सौ क्वेश्चन है सौ ही क्वेश्चन में से आपको एग्जाम में क्वेश्चन देखने के लिए मिलेगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हाल ही में सोजत मेहंदी को जीआई टैग प्रदान किया गया है, तो किस राज्य का जीआई टैग प्रदान किया गया है? राजस्थान का, ठीक है। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि गुजरात विधानसभा की पहली महिला स्पीकर कौन बनी है? तो गुजरात विधानसभा की जो पहली महिला स्पीकर बनी है उनका नाम है नीमाबेन आचार्य, ठीक है, नीमाबेन आचार्य। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि सोमा ग्रांड प्री जीतने वाले पहले फार्मूला वन ड्राइवर कौन बन गए हैं? तो लुइस हैमिल्टन, ठीक है, लुइस हैमिल्टन बन गए हैं। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि हाल ही में कर्नाटक विधानसभा द्वारा वर्ष 2020-21 का सर्वश्रेष्ठ विधायक पुरस्कार किसे प्रदान किया गया है? तो किसे प्रदान किया गया है? ये प्रदान किया गया है बी एस येदियुरप्पा, जो पूर्व मुख्यमंत्री थे कर्नाटक के। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि विश्व तीरंदाजी चैंपियनशिप 2021 किस देश में आयोजित की गई है? तो कहाँ पर आयोजित की गई है? अमेरिका में, ठीक है, अमेरिका में। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि हाल ही में बंगाल की खाड़ी में उठे तूफान गुलाब, इसका जो ये तो गुलाब लिखा हुआ लेकिन इसका ओरिजिनल नाम क्या है? गुल, ये नहीं है, गुल आब है, ठीक है, इसे करके लिखा हुआ है, ठीक है, गुल आब है, लेकिन हम लोगों ने इसे क्या बना दिया? गुलाब। तो गुलाब का नाम किस देश ने दिया है? तो पाकिस्तान ने दिया, ठीक है, पाकिस्तान ने दिया है। और कहाँ पर उठा है? बंगाल की खाड़ी में, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट है कि हाल ही में किस राज्य सरकार ने स्वास्थ्य देखभाल आपके द्वार योजना का शुभारंभ किया है? तो किसके द्वारा किया गया है? तमिलनाडु सरकार के द्वारा, ठीक है, तमिलनाडु सरकार के द्वारा। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि हाल ही में कौन महिलाओं के बहुमत वाली संसद चुनने वाला यूरोप का पहला देश बन गया है? तो कौन बन गया है? आइसलैंड, ठीक है, आइसलैंड। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट है कि हाल ही में किस राज्य में दुनिया का सबसे ऊंचा इलेक्ट्रिक वाहन चार्जिंग स्टेशन स्थापित किया गया है? तो कहाँ पर स्थापित किया गया है, किस राज्य में? हिमाचल प्रदेश में, ठीक है, हिमाचल प्रदेश में। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि हुरून ग्लोबल 500 सबसे मूल्यवान कंपनियों की सूची में 2021 के अनुसार दुनिया का सबसे मूल्यवान कंपनी कौन सी है? दुनिया की जो सबसे मूल्यवान कंपनी है एप्पल है। कौन है? एप्पल। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि पंडित दीनदयाल उपाध्याय की जयंती को देश भर में किस दिवस के रूप में मनाया गया? तो किस दिवस के रूप में मनाया गया? अंत्योदय दिवस के रूप में, ठीक है, अंत्योदय दिवस के रूप में। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि 25 सितंबर 2021 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने संयुक्त राष्ट्र महासभा के किस सत्र को संबोधित किया? तो किस सत्र को संबोधित किया, लगातार आप लोग पेपर में देखे होंगे, तो छिहत्तरवें सत्र को, ठीक है, छिहत्तरवें सत्र को। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि हाल ही में किस राज्य की नागा खीरा को जीआई टैग प्रदान किया गया है? तो नागालैंड के, ठीक है, नागालैंड के जो है नागा खीरा को जीआई टैग प्रदान किया गया है। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि F I double C I द्वारा जारी राज्य खाद्य सुरक्षा सूचकांक 2020-21 में भारत के बड़े राज्यों में कौन सा राज्य शीर्ष पायदान पर रहा है? तो गुजरात जो है शीर्ष पायदान पर रहा है, ठीक है, गुजरात शीर्ष पायदान पर रहा है। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि हाल ही में चर्चित पुस्तक, हाल ही में चर्चित पुस्तक 400 डेज के लेखक कौन है? तो आप लोग को पता हुआ कौन है? चेतन भगत, ठीक है, चेतन भगत। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि हाल ही में भारत ने सी दो सौ पंचानवे एम डब्ल्यू मॉडल के छप्पन परिवहन विमान खरीदने के लिए स्पेन की किस कंपनी के साथ समझौता किया है? बहुत अच्छा क्वेश्चन है, किस कंपनी के साथ समझौता किया है? तो Airbus defence and space company के साथ, ठीक है, Airbus defence and space company के साथ। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि भारत के किस जल विद्युत परियोजना को 2021 I H A blue planet पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया गया? तो किसे सम्मानित किया गया? तो तीस्ता फाइव को, ठीक है, तीस्ता फाइव को। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि 24 सितंबर 2021 को लेह में पाँच दिवसीय प्रथम हिमालय फिल्म महोत्सव का उद्घाटन किसके द्वारा किया गया था? तो अनुराग ठाकुर के द्वारा, ठीक है, किसके द्वारा? अनुराग ठाकुर के द्वारा। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि हाल ही में भारत सरकार ने हाल ही में भारत सरकार ने किस नाम से एक परिसंपत्ति प्रबंधन कंपनी की स्थापना की है? तो आपको नोट कर लेना है I D R C L के नाम से, ठीक है, I D R C L के नाम से, तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि 24 सितंबर 2021 को seafarers at the core of shipping future theme के साथ कौन सा दिवस मनाया गया? तो विश्व समुद्री दिवस, ठीक है, विश्व समुद्री दिवस मनाया गया। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, ए इसका राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारतीय सेना द्वारा 26 से 29 सितंबर 2021 तक विश्व सांस्कृतिक महोत्सव का आयोजन कहाँ पर किया गया है? तो कोलकाता में किया गया है, कोलकाता में। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि हाल ही में संयुक्त राष्ट्र ने अफगानिस्तान में दवाइयाँ एवं चिकित्सा आपूर्ति के लिए कितनी धनराशि की आपातकालीन कोष जारी किया है? तो 45 मिलियन डॉलर के, ठीक है, 45 मिलियन डॉलर के। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारतीय सेना प्रतिवर्ष किस दिन को हैफा दिवस के रूप में मनाती है? तो 23 सितंबर को, ठीक है, 23 सितंबर को जो है हैफा दिवस के रूप में मनाती है। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। आप लोगों को कमेंट करके बताना है कि जो हैफा है, हैफा एक शहर है, किस देश में स्थित है ये शहर। नेक्स्ट है कि हाल ही में हाल ही में भारत के किस समुद्री तट को ब्लू फ्लैग प्रमाणीकरण से पुरस्कृत किया गया है? तो किसे किया गया है? कोवलन तट तमिलनाडु, कोवलन तट तमिलनाडु और ईडन तट पुडुचेरी। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। और आपको याद रखना है कि ब्लू फ्लैग प्रमाणीकरण में भारत के कितने आपके तट आ गए हैं? तो द, दस तट आ गए हैं, ठीक है, कितने तट? दस तट आ गए हैं। पहले आठ था, अब दो नया जुड़ गया तो हो गया दस। इसे नोट कर लीजिएगा, एग्जाम में पूछा जाता है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट है कि संयुक्त राष्ट्र के सतत विकास लक्ष्यों के लिए Bill and Melinda Gates Foundation का चेंज चेंज मेकर अवार्ड 2021 किसे प्रदान किया गया है? चेंज मेकर अवार्ड 2021 किसे प्रदान किया गया है? तो फिरोज फैजा बिथर को। किस देश के हैं? बांग्लादेश के हैं। नेक्स्ट है कि वर्ष 2022 में शीतकालीन ओलंपिक और पहला पैरा ओलंपिक खेल कहाँ पर आयोजित होंगे? तो बीजिंग चीन में, ठीक है, बीजिंग चीन में। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि हाल ही में किस भारतीय क्रिकेटर को आईसीसी टी ट्वेंटी विश्व कप 2021 के पुरुष टीम के मेंटर, इंपॉर्टेंट है, पुरुष टीम के मेंटर के रूप में नामित किया गया है? तो किसे किया गया है? महेंद्र सिंह धोनी को, ठीक है, महेंद्र सिंह धोनी को। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि विश्व गुलाब दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? तो विश्व गुलाब दिवस जो है 22 सितंबर को मनाया जाता है, 22 सितंबर को मनाया जाता है। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि भारतीय वायुसेना के नए अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो किसे नियुक्त किया गया है? तो नोट कर लीजिएगा बी आर चौधरी को, बी आर चौधरी को। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि बीस हज़ार अंतर्राष्ट्रीय रन बनाने वाली दुनिया की पहली क्रिकेटर कौन बनी है? होना चाहिए महिला क्रिकेटर कौन बनी है? तो मिताली राज, ठीक है, मिताली राज। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। कहीं महिला लिखा हुआ है। बीस हज़ार अंतर्राष्ट्रीय रन बनाने वाली दुनिया की पहली क्रिकेटर कौन बनी है? एक तरीके से इसमें महिला का जो सेंस आ रहा है, ठीक है, तो बी बी इसका राइट आंसर हो जाएगा मिताली, मिताली राज, भारत की है, नोट कर लीजिएगा, इंपॉर्टेंट है। उसके बाद नेक्स्ट है कि तिहत्तरवें प्राइम टाइम एमी अवार्ड से किस टीवी सीरीज ने आउटस्टैंडिंग ड्रामा सीरीज का अवार्ड जीता है? तो जीता है द क्राउन ने, ठीक है, द क्राउन ने। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि भारतीय वायुसेना ने किस देश से 24 सेकेंड हैंड, ध्यान से सुनिएगा, 24 सेकेंड हैंड मिराज 2000 लड़ाकू विमान खरीदने के लिए 27 मिलियन यूरो अनुबंध पर हस्ताक्षर किया है? तो किससे खरीदेगा भारत सेकेंड हैंड मिराज 2000? तो फ्रांस से, ठीक है, फ्रांस से। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। किस लिए खरीदा जा रहा है? मेनली इसका पार्ट पुर्जा का इस्तेमाल किया जाएगा हमारे मिराज के द्वारा, ठीक है। नेक्स्ट है कि हाल ही में भारत और किस देश के बीच समुद्र शक्ति अभ्यास का तीसरा संस्करण सुंडा जलडमरू में शुरू हुआ? तो नोट कर लीजिएगा, इंडोनेशिया के बीच में, ठीक है, भारत और इंडोनेशिया के बीच में। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि हाल ही में एससीओ देशों के संयुक्त आतंकवाद विरोधी अभ्यास शांतिपूर्ण मिशन 2021 के छठे संस्करण की मेजबानी किस देश के द्वारा की गई है? तो रूस के द्वारा, ठीक है, रूस के द्वारा। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि किस देश के कब्रे बेजा ज्वालामुखी में भयंकर विस्फोट हुआ है? तो किस देश का है? तो आपको नोट कर लेना है, स्पेन का है, ठीक है, स्पेन का। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। कब्रे बेजा ज्वालामुखी में भयंकर विस्फोट हुआ है, वो कहाँ पर है? तो स्पेन में स्थित है, नोट कर लीजिएगा, ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हाल ही में भारत नेपाल के मध्य संयुक्त सैन्य अभ्यास सूर्य किरण का पंद्रहवां संस्करण कहाँ आयोजित किया गया? तो भारत में आयोजित हुआ है और कहाँ पर आयोजित किया गया है तो नोट कर लीजिएगा, पिथौरागढ़ उत्तराखंड में, ठीक है, पिथौ पिथौरागढ़ उत्तराखंड में, तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट है कि हाल ही में जारी वैश्विक नवाचार सूचकांक 2021 में भारत को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? तो भारत को छियालीसवां स्थान प्राप्त हुआ है, ठीक है, भारत को छियालीसवां स्थान प्राप्त हुआ है, तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। भारत को दो अंकों का सुधार हुआ है, दो स्थानों का, ठीक है। नेक्स्ट है कि हाल ही में किस राज्य के छिंदवाड़ा विश्वविद्यालय का नाम बदलकर शंकर शाह विश्वविद्यालय किया गया है? तो मध्य प्रदेश के, ठीक है, मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा एक डिस्ट्रिक्ट है, मध्य प्रदेश को नाम याद रखिएगा, छिंदवाड़ा जो है मध्य प्रदेश में डिस्ट्रिक्ट है, तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि हाल ही में चरणजीत सिंह चन्नी पंजाब के कौन से मुख्यमंत्री बने हैं? तो सोलहवें नंबर के मुख्यमंत्री बने हैं, ठीक है, सोलहवें नंबर के मुख्यमंत्री बने हैं, पंजाब के प्रथम दलित मुख्यमंत्री हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हाल ही में राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने किसे राष्ट्रीय फ्लोरेंस नाइटिंगेल पुरस्कार 2020 प्रदान किया है? तो ब्रिगेडियर एस बी सरस्वती को, ठीक है, ब्रिगेडियर एस बी सरस्वती को प्रदान किया है राष्ट्रीय फ्लोरेंस नाइटिंगेल पुरस्कार 2020 भारत के राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद के द्वारा, तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि हाल ही में किस राज्य के हाथी मिर्च और तमेंगलोंग संतरा को जीआई टैग प्रदान किया गया है? बहुत अच्छा क्वेश्चन है, तो मणिपुर के, ठीक है, मणिपुर के, तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि हाल ही में भारत के सत्तरवें ग्रैंड मास्टर कौन बने हैं? तो राजा ऋत्विक, ठीक है, राजा ऋत्विक बने हैं, तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है कि हाल ही में 112 आकांक्षी जिलों में कक्षा 6 से 12 के छात्रों को मुफ्त शिक्षा प्रदान करने के लिए नीति आयोग ने किसके साथ साझेदारी की है? तो बैजू के साथ, ठीक है, बैजू के साथ में, तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि 18 सितंबर को किसके द्वारा मध्य प्रदेश के जबलपुर में जो है उज्ज्वला टू जीरो योजना का शुभारंभ किया गया है? तो अमित शाह के द्वारा किया गया है, ठीक है, अमित शाह के द्वारा किया गया है, तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। ध्यान यहाँ पर ध्यान रखिएगा क्या पूछ रहा है कि मध्य प्रदेश के जबलपुर में, ठीक है, उज्ज्वला टू जीरो का टू जीरो योजना का शुभारंभ किसने किया है? तो अमित शाह ने किया है। अगर पूछेगा उत्तर प्रदेश के जो महोबा है वहाँ पर से जो उज्ज्वला टू जीरो है उसका शुरुआत भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा किया जाता है। कल हम लोग पढ़े थे प्रतियोगिता दर्पण में, ठीक है।
उसके बाद नेक्स्ट है कि हाल ही में किस संस्था ने कुम्हारों को आत्मनिर्भर बनाने के लिए यस पैन योजना की शुरुआत की है? तो किसके द्वारा शुरुआत की गई है? खादी और ग्राम उद्योग आयोग के द्वारा, ठीक है। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि हाल ही में कौन सा देश शंघाई सहयोग संगठन का नौवां सदस्य देश बना है? तो कौन बना है? ईरान बना है, ठीक है, ईरान। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है कि हाल ही में दो बार के ओलंपिक स्वर्ण पदक विजेता यूरी यूरी संडिक का निधन हो गया, वह किस देश के थे? तो रूस के थे, ठीक है, रूस के थे। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि किस देश की अध्यक्षता में शंघाई सहयोग परिषद की राष्ट्राध्यक्षों की इक्कीसवीं बैठक आयोजित की गई? तो आपको याद रखना है किस देश की अध्यक्षता में इसका आयोजन किया जाता है, तो तजाकिस्तान की अध्यक्षता में, ठीक है, तजाकिस्तान की अध्यक्षता में। और कहाँ पर इसका आयोजन किया जाता है? तो तजाकिस्तान की राजधानी दुशांबे में, ठीक है। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। भारत के प्रधानमंत्री वर्चुअल तरीके से यहाँ पर भाषण देते हैं, जबकि शामिल होने के लिए भारत के विदेश मंत्री एस जयशंकर जाते हैं। नेक्स्ट है कि 17 सितंबर को राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने किस राज्य विधानसभा के विशेष सत्र को संबोधित किया? तो हिमाचल प्रदेश के, ठीक है, हिमाचल प्रदेश के। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि हाल ही में किस राज्य सरकार ने ई बी रामासामी की एक सौ तैंतालीसवीं जयंती को सामाजिक न्याय दिवस के रूप में मनाया है? तो तमिलनाडु ने, ठीक है, तमिलनाडु ने। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हाल ही में अगस्त 2021 के लिए किसे ICC women's player of the month के विजेता के रूप में चुना गया है? तो किसे चुना गया है? एमियर रिचर्डसन को। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ये किस देश की हैं? तो आयरलैंड की हैं, ठीक है, आयरलैंड की हैं, नोट कर लीजिएगा, इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है कि हाल ही में नोवाक जोकोविच ने किस ग्रैंड स्लैम टूर्नामेंट में पुरुष एकल का खिताब जीता है? तो ऑस्ट्रेलियन ओपन में जीता है, फ्रेंच ओपन में जीता है और विंबलडन में भी जीता है। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, नोट कर लीजिएगा, इंपॉर्टेंट है। ऑस्ट्रेलियन ओपन में भी जीता है, फ्रेंच ओपन में भी जीता है, विंबलडन में भी जीता है। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। और आप लोग कमेंट करके बताइएगा कि नोवाक जोकोविच जो है किस देश के हैं, ठीक है, यूरोपियन कंट्री के हैं, किस देश के हैं, आप लोग को कमेंट करके बताना है। नेक्स्ट है कि हाल ही में किस देश ने सभी क्रिप्टो करेंसी लेन देन को अवैध घोषित कर दिया है? तो किस देश के द्वारा घोषित कर दिया है? चीन के द्वारा, ठीक है, चीन के द्वारा। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट है कि हाल ही में उद्योग जगत में उल्लेखनीय योगदान हेतु किसे रामकृष्ण बजाज मेमोरियल ग्लोबल पुरस्कार प्रदान किया गया है? तो किसे प्रदान किया गया है? गौतम अडानी को, ठीक है, गौतम अडानी को। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि हिंदू यूनिवर्सिटी ऑफ अमेरिका ने किस अभिनेता को हिंदू अध्ययन में डॉक्टरेट की मानद उपाधि प्रदान की है? तो किसे प्रदान की है? अनुपम खेर को, ठीक है, नोट कर लीजिएगा, इंपॉर्टेंट है, अनुपम खेर को। तो से इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि आम आदमी पार्टी ने किस राज्य में सेल्फी विद टेम्पल अभियान की शुरुआत की है? तो उत्तराखंड में, ठीक है, उत्तराखंड में, क्योंकि उत्तराखंड में इलेक्शन होने वाला है, तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, सेल्फी विद टेम्पल। नेक्स्ट है कि विश्व ओजोन दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? तो विश्व ओजोन जो दिवस है 16 सितंबर को मनाया जाता है, 16 सितंबर को। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि हाल ही में यूएस ओपन 2021 का पुरुष एकल का खिताब किसने जीता है? तो डेनियल मेदवेदेव ने, डेनियल मेदवेदेव ने। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएंगे। और किस देश का है ये, किस देश के हैं? तो रूस के हैं, ठीक है, रूस के हैं। नेक्स्ट है कि देश के उच्च शिक्षण संस्थानों में किस संस्थान को लगातार तीसरी बार देश का सर्वश्रेष्ठ संस्थान चुना गया है? तो आईआईटी मद्रास को, ठीक है, आईआईटी मद्रास को। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अच्छा क्वेश्चन इसे नोट कर लीजिएगा। नेक्स्ट है कि हाल ही में बीआरओ सड़क निर्माण कंपनी की कमान संभालने वाली प्रथम महिला सैन्य अधिकारी कौन बन गई है? तो आयना राणा, ठीक है, आयना राणा। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। जितने भी हम लोग के 100 क्वेश्चन है, 100 के 100 क्वेश्चन भी, भी आए हैं, ठीक है, ये नहीं कि एक क्वेश्चन कोई ख़राब है, नहीं, 100 के 100 क्वेश्चन भी, भी आए हैं, ठीक है। तो आप लोग को 100 क्वेश्चन बहुत ध्यान से देखना है, कोशिश कीजिएगा बार बार इसे देखें ताकि आपको याद हो जाए, ठीक है। नेक्स्ट है कि हाल ही में फेसबुक इंडिया के पब्लिक पॉलिसी डायरेक्टर कौन बने हैं? तो फेसबुक इंडिया के जो पब्लिक पॉलिसी डायरेक्टर बने हैं उनका नाम है राजीव अग्रवाल, ठीक है, राजीव अग्रवाल। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। हम लोग का जो डेली वाला पेपर आता है उसको आप लोग फॉलो कीजिएगा तो आपका एक भी क्वेश्चन छूटेगा कोई भी एग्जाम में नहीं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हाल ही में किस राज्य सरकार ने कैटली मछली को राज मछली घोषित किया है? तो सिक्किम सरकार के द्वारा घोषित किया गया है, ठीक है, सिक्किम राज्य के द्वारा जो है कैटली मछली को राज मछली घोषित किया गया है। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि हाल ही में किस भारतीय खिलाड़ी ने एशियाई स्नूकर चैंपियनशिप 2021 का खिताब जीता है? तो किसके द्वारा जीता गया है? पंकज अडानी के द्वारा, ठीक, सॉरी पंकज आडवाणी के द्वारा, पंकज आडवाणी के द्वारा।
तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हाल ही में किस पुरुष खिलाड़ी को अगस्त 2021 माह के लिए ICC player of the month का अवार्ड मिला है? तो जो रूट को मिला है। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। जो रूट किस देश के हैं? तो इंग्लैंड के हैं। नेक्स्ट है कि हाल ही में किसे वर्ष 2021 का स्वामी ब्रह्मानंद पुरस्कार दिया गया है? तो किसे दिया गया है? आनंद कुमार को, ठीक है, आनंद कुमार को। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि हाल ही में दुबई का गोल्डन वीज़ा पाने वाले पहले गोल्फ खिलाड़ी कौन बने हैं? तो जीव मिल्खा सिंह, ठीक है, जीव मिल्खा सिंह। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि हाल ही में भारत के किस शहर में हाईवे पर भारत की पहली आपातकालीन लैंडिंग सुविधा का उद्घाटन किया गया है? तो कहाँ पर किया गया है? राजस्थान में किया गया है और बाड़मेर डिस्ट्रिक्ट में, ठीक है। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि हाल ही में किस राज्य सरकार ने पेड़ों को बचाने के लिए प्राण वायु देवता पेंशन योजना शुरू की है? तो किस राज्य सरकार के द्वारा शुरू किया गया है? हरियाणा राज्य सरकार के द्वारा, ठीक है। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि हाल ही में कौन पहले भारतीय मूल के व्यक्ति ऑस्ट्रेलियाई सुप्रीम कोर्ट के जज बने हैं? तो हेमंत धनजी, हेमंत धनजी। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि हाल ही में संपन्न हुए टोक्यो पैरा ओलंपिक 2020 में भारत ने कुल कितने पदक जीते हैं? तो भारत कुल 19 पदक जीता है, भारत कुल 19 पदक जीता है। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है कि हाल ही में दो पैरा ओलंपिक मेडल जीतने वाली पहली भारतीय महिला एथलीट कौन बनी है? तो अवनी लेखरा, ठीक है, अवनी लेखरा एक ही ओलंपिक में इनके द्वारा दो मेडल जीता गया है, ठीक है। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि हाल ही में लद्दाख प्रशासन ने किसे अपना राज पशु घोषित किया है? तो हिम तेंदुआ को, ठीक है, हिम तेंदुआ को। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि कोयला खदान में काम करने वाली भारत की पहली महिला इंजीनियर कौन बनी है? तो आकांक्षा कुमारी बनी है, ठीक है, आकांक्षा कुमारी मीना। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ये राजस्थान की हैं। नेक्स्ट है कि हाल ही में भारत के सबसे ऊंचे एयर प्यूरीफायर टावर का निर्माण कहाँ पर किया गया है? तो कहाँ पर किया गया है? चंडीगढ़ में, ठीक है। यहाँ बोल रहा है भारत के सबसे ऊंचे, ठीक है, एयर प्यूरीफायर टावर का निर्माण कहाँ पर किया गया है? तो चंडीगढ़ में, ठीक है, चंडीगढ़ में। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि 9 सितंबर 2021 को किसके अध्यक्षता में तेरहवां ब्रिक्स शिखर सम्मेलन 2021 का आयोजन किया गया? तो किसके अध्यक्षता में किया गया था?
तो भारत की अध्यक्षता में, ठीक है, भारत की अध्यक्षता में ब्रिक्स में कितने कंट्री हैं? ब्रिक्स में आपकी पाँच कंट्री हैं। कितने कंट्री हैं? पाँच कंट्री हैं, ठीक है, नोट कर लीजिएगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हाल ही में भारत का पहला परमाणु मिसाइल ट्रैकिंग जहाज़ का विशाखापट्टनम में परीक्षण किया गया। इस जहाज़ का नाम क्या है? तो इस जहाज़ का नाम क्या है? I N S ध्रुव, ठीक है, I N S ध्रुव है, तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि तमिलनाडु सरकार ने 11 सितंबर को किसकी पुण्यतिथि को महाकवि दिवस के रूप में मनाने की घोषणा की है? तो सुब्रमण्यम भारती की पुण्यतिथि को जो है महाकवि दिवस मनाने की घोषणा की गई है तमिलनाडु सरकार के द्वारा, तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है कि भारत की सबसे बड़ी ओपन एयर फर्नरी का निर्माण कहाँ पर किया गया है? तो उत्तराखंड में, ठीक है, उत्तराखंड में, तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि हाल ही में छात्रों की भाषा संबंधी बाधा को दूर करने के लिए किस संस्थान द्वारा प्रोजेक्ट उड़ान को लॉन्च किया गया है? तो आईआईटी बॉम्बे के द्वारा, आईआईटी बॉम्बे के द्वारा, तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि हाल ही में बहुराष्ट्रीय अभ्यास जेपर्ड 2021 का आयोजन किस देश में किया गया? तो रूस में, ठीक है, रूस में किया गया, तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि केंद्रीय पर्यावरण वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्रालय द्वारा लॉन्च किए गए प्राण पोर्टल का संबंध किससे है? तो जो प्राण पोर्टल है उसका संबंध है वायु प्रदूषण के नियमन से, तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि हाल ही में किस राज्य सरकार द्वारा बाजरा मिशन की शुरुआत की गई है? तो बाजरा मिशन की शुरुआत की गई है छत्तीसगढ़ सरकार के द्वारा, तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि हाल ही में किस लेखिका को उनके उपन्यास पीरानेसी पीरानेसी के लिए जो है फ्रिक्शन 2021 महिला पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो सम्मानित किया गया है सुजैना क्लार्क को, सुजैना क्लार्क को, तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि हाल ही में किस देश ने हवा से कार्बन डाइऑक्साइड सोखने वाली दुनिया का सबसे बड़ा संयंत्र ओकरा संयंत्र स्थापित किया है? तो कहाँ पर स्थापित किया गया है, किस देश में स्थापित किया गया है? तो आइसलैंड में, ठीक है, आइसलैंड में, तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से किस संस्था द्वारा हाल ही में शून्य अभियान की शुरुआत की गई है? तो ये शुरुआत की गई है नीति आयोग के द्वारा, ठीक है, नीति आयोग के द्वारा शुरुआत की गई है। तो किस संस्था के द्वारा? तो नीति आयोग के द्वारा।
तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नीति आयोग के अध्यक्ष कौन होते हैं? प्रधानमंत्री होते हैं, ठीक है, प्रधानमंत्री। और इसका स्थापना कब किया गया था? 1 जनवरी 2015 को। नेक्स्ट है कि टाइम्स पत्रिका द्वारा 2021 के 100 प्रभावशाली लोगों की सूची में निम्नलिखित में से कौन शामिल नहीं है? तो कौन शामिल नहीं है? नरेंद्र मोदी शामिल हैं, ममता बनर्जी शामिल हैं, आधार पूनावाला सीरम इंस्टीट्यूट ये शामिल हैं, जबकि मुकेश अंबानी शामिल नहीं है, ठीक है, मुकेश अंबानी साहब शामिल नहीं है। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, नोट कर लीजिएगा, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट है कि हाल ही में किस कंपनी ने जमशेदपुर में भारत का पहला कार्बन कैप्चर संयंत्र स्थापित किया है? तो टाटा स्टील ने, टाटा स्टील ने। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि हाल ही में किस राज्य सरकार ने अपने नागरिकों को मुफ्त में पानी मुहैया कराने की घोषणा की है? तो गोवा सरकार के द्वारा ये घोषणा की गई है, गोवा सरकार के द्वारा। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि हाल ही में किस राज्य में डुडोंग के लिए भारत का पहला संरक्षण रिजर्व स्थापित करने की घोषणा की गई है? तो तमिलनाडु सरकार के द्वारा ये घोषणा की गई है। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है कि हाल ही में कौन सा देश जो है प्लास्टिक समझौता शुरू करने वाला पहला एशियाई देश बन गया है? तो भारत, ठीक है, भारत। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि हाल ही में समुद्री सहयोग बढ़ाने हेतु भारत और अल्जीरिया के मध्य आयोजित पहले नौसैनिक अभ्यास में भारत के किस जहाज ने भाग लिया? तो आईएनएस तवर ने, ठीक है, आईएनएस तवर ने भाग लिया था। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि हाल ही में योग ब्रेक ऐप को किस मंत्रालय द्वारा लॉन्च किया गया है? तो आयुष मंत्रालय के द्वारा जो है योग ब्रेक ऐप को लॉन्च किया गया है। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि हाल ही में भारत ने किस देश के साथ नौसैनिक अभ्यास सिम्बैक्स का अट्ठाईसवां संस्करण किया है? तो आपको याद रखना है जो सिम्बैक्स होता है भारत और सिंगापुर के बीच में होता है। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। और आप लोग कमेंट करके बताना है कि जो सिम्बैक्स का अट्ठाईसवां संस्करण हुआ था कहाँ पर हुआ है, कहाँ पर हुआ है, आप लोग कमेंट करके बताना है। नेक्स्ट है कि हाल ही में इंजीनियर्स इंडिया लिमिटेड की पहली महिला अध्यक्ष कौन बनी है? तो वर्तिका शुक्ला बनी है, ठीक है, वर्तिका शुक्ला बनी है। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि हाल ही में विकसित भारत के पहले quantum computer simulator tool kit का नाम क्या है? तो उसका नाम क्या रखा गया है? तो क्यू क्यू सिम, ठीक है, क्यू सिम उसका नाम रखा गया है।
तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कोविड उन्नीस टीके की खोज में महत्वपूर्ण भूमिका निभाने हेतु बांग्लादेश के किस वैज्ञानिक को रमन मैग्सेसे पुरस्कार 2021 प्रदान किया गया है? तो फिरदौसी कादरी, ये महिला है, नोट कर लीजिएगा, फिरदौसी कादरी जी को प्रदान किया गया है। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, महिला है, फिर से बोल देते हैं, नोट कर लीजिएगा, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि हाल ही में किस व्यक्ति की जयंती पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 125 रुपये का स्मारक सिक्का जारी किया है? किस व्यक्ति की जयंती पर? तो आपको याद रखना है स्वामी प्रभुपाद की जयंती पर। इंपॉर्टेंट है, नोट कर लीजिएगा, इस प्रकार से क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है। नेक्स्ट है कि हाल ही में किस राज्य सरकार ने वर्ष 2030 तक जो है 100% साक्षरता प्राप्त करने का लक्ष्य निर्धारित किया है? तो नागालैंड ने, नागालैंड ने लक्ष्य निर्धारित किया है, नागालैंड, ठीक है। तो भी इसका राइट आंसर हो जाएगा। और लास्ट क्वेश्चन है कि हाल ही में किस देश ने विदेशी मुद्रा संकट और बढ़ती खाद्यान्न कीमतों के कारण खाद्यान्न आपात घोषित किया है? तो अपना पड़ोसी देश श्रीलंका किया है, ठीक है, अपना पड़ोसी देश श्रीलंका किया है। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। आप लोग को वीडियो कैसा लगा आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और हम लोग का जो मॉर्निंग में पेपर आता है उसे आप लोग देखा कीजिए, उससे आपका एक भी क्वेश्चन बाहर नहीं जाएगा, ठीक है। इस सौ के सौ क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट थे, ठीक है। Thank you.